अगर किसी को लगता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया की सारी परेशानियाँ खत्म हो गई है तो अब लड़ने के लिए किसी के पास कोई मुद्दा नहीं है तो यह बिल्कुल गलत है। चीन इकलौता ऐसा चंड देश है जो अपने कुकृत्यों के कारण दुनिया के लगभग सभी देशों के निशाने पर है। भारत के साथ चीन के संबंध कैसे हैं, यह किसी से छिपा नहीं है और चीन के कारनामों से कोई भी अनजान नहीं है। लेकिन अब भारत हर मौके पर चीन की बैंड बजाते आ रहा है। इस बार चीन ने एक बार फिर जहर उगला है और भारत ने उसी जहर को फिर से चीन को ही पिला दिया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊँगा कि कैसे भारत और अमेरिका के संयुक्त सैन्य अभ्यास के तैयारियों के बीच चीन की सुलग पड़ी है। हम आगे बढ़ें उससे पूर्व यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया भी छोड़ें। तो आगे बढ़ते हैं। दरअसल भारत और अमेरिका अक्टूबर में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी पर संयुक्त सैन्य अभ्यास करने की तैयारी में है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भारत और अमेरिका के सैनिकों के बीच युद्ध अभ्यास ड्रिल का अठारहवां संस्करण उत्तराखंड के औली में होगा। औली भारत चीन की वास्तविक नियंत्रण रेखा से लगभग 100 किलोमीटर दूर है। 14 से 31 अक्टूबर तक यह युद्धाभ्यास चलने वाला है। इसके माध्यम से भारत और अमेरिका की सेनाएँ आपसी समझ, सहयोग और अंतर संचालन को बढ़ावा देगी। भारत अमेरिका के बीच होने वाले इसी युद्धाभ्यास को लेकर ड्रैगन गुस्से से लाल होता जा रहा है। चीन ने सैन्य अभ्यास को लेकर अपना कड़ा विरोध दर्ज कराते हुए इसे नई दिल्ली और बीजिंग के बीच हुए समझौते का उल्लंघन बताया है। चीन का कहना है कि समझौते के अनुसार वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास किसी भी तरह का सैन्य अभ्यास नहीं किया जा सकता। चीन के राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता कर्नल तान केफेई ने युद्धाभ्यास को लेकर टिप्पणी करते हुए कहा कि चीन सीमा मुद्दे पर किसी भी तीसरे पक्ष के दखल देने का कड़ा विरोध करता है। हमें उम्मीद है कि भारत एलएसी के पास सैन्य अभ्यास नहीं करने वाले द्विपक्षीय समझौतों का पालन करेगा और द्विपक्षीय चैनलों के माध्यम से सीमा से जुड़े मुद्दों को हल करने की अपनी प्रतिबद्धता को बनाए रखेगा और व्यवहारिक रूप से बॉर्डर क्षेत्र में शांति बनाए रखेगा। इस दौरान चीन ने भारत के साथ उन्नीस सौ तिरानवे एवं उन्नीस सौ छियानवे के समझौतों का हवाला दिया। यहां गौर करने वाली दिलचस्प बात यह है कि जिन समझौतों का चीन के द्वारा हवाला दिया जा रहा है वह स्वयं ही कई बार इनका उल्लंघन करता आया है। चीनी पीएलए ने मई 2020 में पूर्वी लद्दाख में एलएसी के विवादित क्षेत्रों में बड़ी संख्या में सैनिकों की तैनाती की थी, जिसके बाद दोनों देशों के बीच गतिरोध अपने चरम पर पहुंच गया था। ड्रैगन के चालाकी वाले रवैये के कारण ही भारत और चीन के बीच आज संबंध काफी तनावपूर्ण बने हुए हैं। हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपने एक बयान में कहा था कि चीन द्वारा भारत के साथ सीमा समझौतों की अवहेलना की गई, जिसका असर द्विपक्षीय संबंधों पर पड़ा। उन्होंने कहा कि अस्थायी संबंध एकतरफा नहीं हो सकते और इसमें परस्पर सम्मान होना चाहिए। यानी जो चीन स्वयं ही समझौतों का उल्लंघन करता आया है, वहीं अब हमें समझौते का पालन करने का पाठ पढ़ाने की कोशिश कर रहा है। परंतु यहां प्रश्न है कि चीन अभी से इतना बौखला क्यों गया है। शायद यह सब कुछ चीन का डर बोल रहा है। जरा सोचिए, भारत अमेरिका की युद्धाभ्यास को लेकर चीन का यह हाल है, तो जब वास्तव में यह संयुक्त सैन्य अभ्यास होगा तब क्या होगा? वैसे इस मामले को लेकर चीन बिलबिलाया हुआ है, जबकि यह पूरी तरह से भारत का अपना आंतरिक मामला है। यही कारण है कि चीन की इस बेफिजूल की आपत्ति पर भारत ने उसे करारा जवाब दिया है। चीन के एतराज को सिरे से खारिज करते हुए भारत ने कहा कि एलएसी के नजदीक यह सैन्य अभ्यास पूरी तरह से अलग है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने चीन की आपत्ति पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि तीसरे पक्ष को लेकर चीन की तरफ से जो बयान दिया गया वो मेरी समझ से परे है। भारत और अमेरिका का अभ्यास पूरी तरह से अलग है। मुझे नहीं पता कि इसे क्या रंग दिया गया कि इससे किसी को लक्षित किया जा रहा है या सैन्य अभ्यास किसी मौजूदा समझौते का उल्लंघन कर रहा है। ज्ञात हो कि चीन सीमा पर तनाव बढ़ाने के लिए तरह-तरह की हरकतें करता रहता है। भारत हर बार उसे जोरदार जवाब देता आया है। चीन यह भूल जाता है कि अब वह नए भारत से उलझ रहा है जो उसकी चाल को नाकाम करने में सक्षम है और इसलिए हर बार उसे मुंह की खाने पर मजबूर होना पड़ता है। भारत जिस तरह से स्वयं को मजबूत कर रहा है उससे चीन बुरी तरह से बौखलाया हुआ है और यह उसका डर ही है कि भारत और अमेरिका का संयुक्त युद्धाभ्यास शुरू होने से पहले ही वह इसे लेकर रो रहा है।